डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको Friction पर बेस्ड और क्वेश्चंस करवा रही हूँ। पहला क्वेश्चन है, 30 किलोग्राम का भार एक क्षैतिज समतल पर रखा हुआ है, घर्षण गुणांक वन अपॉन रूट थ्री हो तो सिद्ध करो कि भार की समतल पर चलाने के लिए न्यूनतम बल का परिमाण 15 किलोग्राम भार होना चाहिए एवं उसकी दिशा क्षैतिज से 30 का डिग्री का कोण बनाती हुई। यहाँ पर हमें जो <coughs> रफ प्लेन है वो दिया हुआ है हॉरिजॉन्टल, हमें दे रखा है म्यू की value one upon root three और हमें अब हमने इन फोर्सेस को आ, लगाया तो देखिए हमारे पास म्यू आर तो है force of friction, normal R 30 kilogram भार दिया हुआ है तो W is equal to thirty और पी जो है वो एक्टिव फोर्स जो इसको लिमिटिंग, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम की स्थिति में रखता है और पी हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल बना रहा है। तो लिमिटिंग इक्विलिब्रियम की पोजीशन में P cos theta is equal to mu R और R plus P sine theta is equal to thirty degree. तो हमारे पास म्यू की वैल्यू क्योंकि वन अपॉन रूट थ्री दी हुई है, हमने इसमें सब्सटीट्यूट करी और पी की वैल्यू कैलकुलेट कर ली fifteen upon cos theta minus thirty degree. अब लीस्ट होने के लिए cos theta minus thirty degree should be one, तो theta is equal to thirty degree. यही हमें प्रूव करना था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार किलोग्राम भार का एक पिंड तीस डिग्री के झुकाव वाले किसी रुक्ष तल पर सीमांत संतुलन में है। यदि तल के झुकाव को बढ़ाकर 60 डिग्री कर दिया जाए तो बल ज्ञात कीजिए तल की दिशा में लगाने पर पिंड को रोक सके। यहाँ पर हमें पहले दिया हुआ है कि जो प्लेन है वो 30 डिग्री के झुकाव वाले किसी रफ प्लेन पे आ, है और उसका वेट दे रखा है हमको फोर के जी। नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या करा है कि यदि, और ये उस समय सॉरी जो पहली जो स्थिति है जब तीस डिग्री है और उस समय जो है जो बॉडी है वो आ, सीमांत संतुलन लिमिटिंग इक्विलिब्रियम यानी बिल्कुल फिसलने की अवस्था में है।
और जब हमने इसको 60 डिग्री एंगल पे इसको बढ़ा दिया, इंक्लिनेशन को बढ़ाकर 60 डिग्री कर दिया, तो हमें वो फोर्स ज्ञात करना है जो हमें तल की दिशा में लगाने पर ये जो है बॉडी को फिसलने से रोक सके। तो पहले केस में, क्योंकि हम पहले भी काफ़ी डिस्कस कर चुके हैं, अब देखिए कितने फोर्सेस हैं। चार किलोग्राम तो भार है, तो वो तो आपको नीचे दिखाई दे रहा है, चार के जी वेट, और थर्टी डिग्री पर प्लेन जो है वो झुका हुआ है। तो नॉर्मल रिएक्शन are सीमांत संतुलन की अवस्था है, तो म्यू आर हो गया घर्षण बल। अब हमने इसको हॉरिजॉन्टल और जितने भी forces R mu R and four K G को हमने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली रिजॉल्व कर दिया। तो क्लियर दिखाई दे रहा है four cos thirty is equal to R, जो फोर वेट और थर्टी डिग्री एंगल, तो four cos thirty is equal to R and four sine thirty is equal to mu R. तो म्यू की वैल्यू होगी वन अपॉन रूट थ्री। अब हमने इंक्लिनेशन को बढ़ाकर सिक्सटी डिग्री कर दिया। जैसे हमने सिक्सटी डिग्री किया, अब देखिए ये हो जाएगा हमारे पास में फोर कॉस सिक्सटी तो एस के बराबर हो जाएगा और four sine sixty is equal to, अब देखिए म्यू एस, अब पी और म्यू एस, तो पी जो है वो इसको लिमिटिंग पोजीशन, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम की पोजीशन में रखने के लिए लगने वाला एक्टिव फोर्स है जिसकी कि हम वैल्यू कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो अब इंक्लिनेशन को बढ़ाकर जैसे सिक्सटी डिग्री किया तो लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में रखने के लिए हमें एक फोर्स पी मिलेगा जो जिस दिशा में, क्योंकि ये नीचे की तरफ गिरेगा तो हम चाहेंगे वो जो फोर्स होगा वो पी ऊपर की तरफ होगा। तो four cos sixty is equal to S, जो clearly S is equal to two. Four sine sixty is equal to P plus mu S, तो four upon root three into P is four up into root three upon two is equal to P plus mu की वैल्यू कैलकुलेट कर चुके हैं टू, पी कैलकुलेट करने पर आ जाएगा four upon root three. Next है सिक्सटी के जी का एक भार वृक्ष समतल पर, वृक्ष नत समतल पर नीचे की ओर जाने की स्थिति में है। जब उस पर 24 किलोग्राम का भार का बल समतल के समानांतर क्रियाशील है और जब उस पर 36 डिग्री 36 केजी भार का बल समतल के समानांतर प्रयुक्त किया जाता है तो वह ऊपर की ओर जाने की स्थिति में हो जाता है। घर्षण गुणांक ज्ञात कीजिए।
अब देखिए, हमें पहले केस में दिया हुआ है कि जब 24 किलोग्राम का भार समतल के समानांतर लगा हुआ है तो मैंने पिक्चर में देखिए mu R normal reaction R और वेट 60 डिग्री तो आर के अपोजिट हो जाएगा 60 कॉस अल्फ़ा, ये मानते हुए कि अल्फ़ा पर अल्फ़ा एंगल पर इंक्लाइंड है और इस दिशा में प्लेन की दिशा में जहाँ अल्फ़ा एंगल बना रहा है, वहाँ से हो गया सिक्सटी साइन अल्फ़ा और म्यू आर इसके अपोजिट घर्षण बल हो गया। और क्योंकि हमने 24 किलोग्राम का भार लगाया है तो अब देखिए इस पिक्चर के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा। जब 24 केजी का भार समतल के समानांतर लगा है तो R is equal to sixty cos alpha, पहली इक्वेशन, और mu R plus twenty four is equal to sixty sine alpha. Solve करने पर हमारे पास आ गया five mu cos alpha plus two is equal to five sine alpha. अब यहाँ पे हमने क्या किया था, जो आर की वैल्यू सिक्सटी कॉस अल्फ़ा थी उसको सब्सटीट्यूट कर दिया। अब थर्टी सिक्स के जी का भार समतल के समानांतर लगाया तो सिक्सटी के जी का भार ऊपर जाने की स्थिति में हो जाता है, तो इसलिए हम क्या, जो म्यू एस होगा वो किस, एस तो हो गया इसका नॉर्मल रिएक्शन और म्यू एस उल्टी डायरेक्शन में हो जाएगा, इसलिए S is equal to sixty cos alpha, mu S plus sixty sine alpha is equal to thirty six. Solve करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा five mu cos alpha plus five sine alpha is equal to three. अब मैंने इसको सिक्स्थ इक्वेशन दी है, थर्ड और सिक्स्थ इक्वेशन। थर्ड इक्वेशन थी five mu cos alpha plus two is equal to five sine alpha और सिक्स्थ इक्वेशन है five mu cos alpha, five mu cos alpha plus five sine alpha is equal to three. अब क्लियर दिखाई देता है कंपेयर करने पर फाइव म्यू कॉस अल्फ़ा और हमारे पास हो गया five sine alpha as it is, तो हमारे पास आ जाएगा, देखो मैंने साइड में कर भी रखा है, five mu cos alpha minus five sine alpha is equal to minus two, five mu cos alpha is equal to third और सिक्स्थ इक्वेशन को सॉल्व करने पर alpha is equal to thirty degree आ जाएगा। अल्फ़ा की वैल्यू थर्टी डिग्री आ गई, थर्ड इक्वेशन में सब्सटीट्यूट की तो five mu cos thirty plus two is equal to five sine thirty हमारे पास आ जाएगा five one minus mu root three is equal to four, one minus mu root three is equal to four upon five, mu is equal to one minus four upon five upon root three और जो सॉल्व करने पर हमारे पास आ जाएगा one upon five root three और रूट थ्री अपॉन फिफ्टीन।
नेक्स्ट है, एक समान सीढ़ी का एक सिरा दीवार पर टिका हुआ है और यदि भूमि और दीवार दोनों बराबर रफ हों, रुक्ष हों और उनका घर्षण कोण लैम्डा हो तो सिद्ध करो सी डी का ऊर्ध्वाधर से सीमांत झुकाव टू लैम्डा है। अब यहाँ देखिए ए बी हमारे पास एक जो दीवार है उस पर ए बी एक ऊर्ध्वाधर दीवार पर सी डी ए बी टिकी हुई है और वो दीवार से अल्फ़ा एंगल बनाती है। और हमने मान लिया कि जो ये लैडर है इसका भार डब्लू बिल्कुल मिड पॉइंट पर जी से नीचे की तरफ़ एक्ट करेगा। अब क्योंकि दीवार पे सीढ़ी है और नीचे सीढ़ी है, इसलिए यहाँ क्या हो जाएगा, मतलब हम कहते हैं ज़मीन पर और दीवार पर, तो इनकी प्रतिक्रियाएँ क्या हो जाएँगी। हमने ये मान ली कि जो ज़मीन पर है उसकी तो प्रतिक्रिया आर है और जो दीवार पे हिस्सा है सीढ़ी का, वहाँ पर जहाँ कांटेक्ट है वहाँ एस इसका नॉर्मल रिएक्शन है। और हमने ये भी आ, हमें क्योंकि दिया हुआ है सीमांत संतुलन की अवस्था, तो सीमांत संतुलन की अवस्था में हमारे पास ए पर force of friction mu R और बी पर force of friction mu S है। अब angle A B C is equal to alpha. अब जो पिक्चर दी हुई है उसे देखिए, mu R is equal to S, mu R किस डायरेक्शन में है, ए सी की डायरेक्शन में, और एस किस डायरेक्शन में है, अपोजिट, मतलब बी से बी सी के अपोजिट। तो क्या हो जाएगा, mu R is equal to S. Similarly R plus mu S is equal to W R, this implies R is equal to W minus mu S, substitute कर दिया और हमारे पास आ जाएगा mu W is equal to five into one plus mu square. अब हम क्या कर रहे हैं इसमें पॉइंट ए के अबाउट मूवमेंट यानी आघूर्ण लेते हैं। आघूर्ण क्या था, बल और उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस उस पॉइंट से। तो हमारे पास पहला क्या हो जाएगा, W into A cos ninety minus alpha is equal to S into two A cos alpha plus mu S into two A sine alpha. आपको दिखाई दे रहा होगा जब एस का मोमेंट ऑफ मोमेंट लेते हैं तो देखिए एस और हम चाहेंगे ए, ए के अबाउट ले रहे तो जो एस फोर्स है उसकी ए सी लाइन से एक तरह से कितना परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, तो क्लियर दिखाई दे रहा है टू ए कॉस अल्फा।
इसी तरीके से हमने सबके मोमेंट्स निकाल लिए। हमारे पास आ जाएगा W sine alpha is equal to two S bracket में mu sine alpha plus cos alpha, जिसको मैंने इक्वेशन नंबर टू दिया है। और फर्स्ट इक्वेशन हमने दी है mu W is equal to S into one plus mu square. दोनों को सॉल्व किया और सॉल्व करने पर और हमने एक यूज़ भी करेंगे mu is equal to ten lambda और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो we will get alpha is equal to two lambda.